दोस्तों आज इस वीडियो में समझेंगे इंट्राडे की एक ऐसी स्ट्रेटेजी के बारे में कि जिसे यूज़ करके आपको लगभग अपने हर एक ट्रेड में प्रॉफिट ही होना है। दोस्तों ये स्ट्रेटेजी एक इंडिकेटर को यूज़ करके बनाई गई है और इस स्ट्रेटेजी से आपको इंट्राडे में काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। दोस्तों इस इंडिकेटर को यूज़ करके इंट्राडे में आप आसानी से प्रॉफिट कमा सकते हैं। अभी हम चार्ट में वहाँ पर इस इंडिकेटर को अप्लाई करके चार्ट में जब एनालाइज करेंगे तो आपको खुद को रियलाइज़ होगा कि इस इसको यूज़ करके कितनी आसानी से आप intraday trading कर सकते हैं। दोस्तों हम बात कर रहे हैं यहाँ पर moving average strategy की, यानी कि moving average indicator की। अगर आपको नहीं पता moving average क्या होता है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए इस वीडियो को आप ज़रूर चेक कीजिए। इस वीडियो में moving average को बेसिक से समझाया गया है। moving average को एडवांस लेवल पर सारी जो moving average की जानकारी होती है, moving average क्या है, उसे कैसे यूज़ किया जाता है, उसके कितने पार्ट है, वो क्या है, वो सारी ही बेसिक चीज़ों को वहाँ पर कवर किया गया है। तो अगर आपको ना पता हो तो आप चाहो तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं हमारी intraday strategy की। तो दोस्तों यहाँ पर moving average को यूज़ करके आप कैसे इंट्राडे में ट्रेडिंग करेंगे वो अभी हम चार्ट पे जाके समझेंगे। और दोस्तों जो आपका सबसे ज़्यादा सवाल होता है कि हमें टाइम फ्रेम कितनी यूज़ करनी है उसे भी देखेंगे और क्यों इतनी ही टाइम फ्रेम यूज़ करनी है वो भी समझेंगे। और उसके अलावा दोस्तों आपका टारगेट, आपका स्टॉप लॉस, आपकी एंट्री आप कैसे डिसाइड करोगे, उन सारी चीज़ों को कवर कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले चलते हैं हम चार्ट पर और वहां पर ही समझते हैं। दोस्तों यहां पर निफ्टी 50 के सारे ही स्टॉक ऐड है। हम रेंडमली किसी भी स्टॉक को ओपन करेंगे और moving average की उस इंट्राडे की स्ट्रेटेजी को वहां पर अप्लाई करेंगे और वहां पर समझेंगे कि इंट्राडे के लिए वहां पर आप इस स्ट्रेटेजी को कैसे अप्लाई करोगे और वहां पर कैसे ट्रेड ले सकते हो। दोस्तों यहाँ पर मैंने निफ्टी 50 के सारे स्टॉक को ऐड किया है। आप चाहो उस स्टॉक को वहाँ पर एनालाइज कर सकते हो, आप चाहो तो इंडेक्स में भी ये स्ट्रेटेजी अप्लाई कर सकते हो, किसी भी स्टॉक में आप इस स्ट्रेटेजी को अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर रैंडमली हम किसी भी स्टॉक को पहले ओपन कर लेते हैं समझने के लिए। जैसे कि यहाँ पर दोस्तों हम जेएसडब्ल्यू स्टील का स्टॉक देखते हैं। दोस्तों यहाँ पर जेएसडब्ल्यू स्टील का चार्ट खुल चुका है और यहाँ पर आप देखिए हमने 15 मिनट का चार्ट लगाया हुआ है। जी हाँ दोस्तों, इस स्ट्रेटेजी में आपको 15 मिनट की चार्ट फ्रेम पर काम करना है और वो 15 मिनट के ऊपर ही क्यों करना है उसे भी आगे समझेंगे। अब दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर हम हमारा 14 डे का moving average लगाएंगे। दोस्तों 14 डे का इंट्राडे के लिए यहाँ पर हमें 14 डे का moving average यूज़ करना है। अब आपको 3, 7 या 9 दिन का एवरेज यूज़ क्यों नहीं करना उसे भी आगे कवर करेंगे, पर अभी समझ लीजिए आपको 15 मिनट का चार्ट लगाना है और 14 डे का moving average लगाना है। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम यहाँ पर moving average को ऐड कर लेते हैं, यानी कि इंडिकेटर सेट कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ से हम moving average को यहाँ पर सेट करेंगे। जैसे कि यहाँ पर आप लिख दीजिए moving average, तो आपका इंडिकेटर यहाँ पर आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर moving average को सिलेक्ट कर देने के बाद आप यहाँ पर उसे सेटिंग में जाके उसे दोबारा बदल सकते हैं। यहाँ पर ये फिफ्टीन डे का आ रहा, फिफ्टी डे का आ रहा है, यहाँ से हम उसको फोर्टीन डे का कर देंगे। और दोस्तों यहाँ से आप देखिए ये सिंपल है, हम यहाँ पर ई एम ए सिलेक्ट कर लेंगे, यानी कि एक्सपोनेंशियल moving average ले लेंगे। हमने moving average के वीडियो में समझा था कि हमें एक्सपोनेंशियल क्यों लेना चाहिए, सिंपल क्यों लेना चाहिए। वैसे आप दोनों में से कोई भी ले सकते हैं, ज़्यादा फर्क नहीं होता, पर फिर भी यहाँ पर हम एक्सपोनेंशियल सिलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों इसका कलर रेड आ रहा है तो इसे हम रेड ही रहने देते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखिए, अब दोस्तों यहाँ पर moving average सही तरीके से सेट हो चुका है। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि इस moving average को यूज़ करके आप intraday trading कैसे कर सकोगे। सबसे पहले तो दोस्तों ये चीज़ समझ लीजिए कि जब जब प्राइस आपकी moving average की लाइन के ऊपर होगी तब आपको बाइंग करना है, और जब जब प्राइस आपकी moving average के नीचे होगी आपको सेल करना है। मतलब कि जब प्राइस आपकी moving average को नीचे से ऊपर की तरफ काटेगी तब आप बाई करोगे, और जब प्राइस आपकी moving average के ऊपर से नीचे की तरफ काटेगी तब आपको वहां पर दोस्तों सेल करना होता है। तो दोस्तों अगर यहाँ पर हम बाइंग अपॉर्चुनिटी देखें तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही आपकी ये moving average के ऊपर प्राइस आई उसके बाद आप देखिए कि आपको कितना बड़ा अप ट्रेंड देखने को मिला। वैसे ही दोस्तों जब जब प्राइस इस लाइन के नीचे आ गए आप देखिए आपको डाउनफॉल आपको यहाँ पर दिख सकता है। उसी तरह से ऊपर जब जाती है प्राइस तो वहाँ पर आपको अगेन एक अप ट्रेंड देखने को मिलता है। अब दोस्तों बात आती है कि आप एंट्री कब लोगे, आप एंट्री कैसे करोगे। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जब जब आपकी प्राइस ऊपर से नीचे की तरफ काटती है तो आपको सेल करना होता है। तो जैसे ही यहाँ पर कैंडल आपकी इस लाइन को ऊपर से नीचे की तरफ काटती है तो आपको डायरेक्ट ट्रेड नहीं ले लेना है, आपको कंफर्मेशन का वेट करना है। दोस्तों आपको हमेशा कंफर्मेशन को देखना चाहिए और कंफर्मेशन हमें मिलती है कैंडल से। अब दोस्तों अगर आपको कैंडलस्टिक के बारे में ना पता हो और हर एक कैंडलस्टिक को आप डिटेल में समझना चाहते हैं तो अगेन डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर कैंडलस्टिक की पूरी सीरीज बनी हुई है, सारी ही इंपॉर्टेंट कैंडलस्टिक को कवर किया गया है। तो आप उन कैंडलस्टिक के वीडियो देख सकते हैं कि कैंडलस्टिक क्या होती है और सारी कैंडलस्टिक पैटर्न कौन कौन सी होती है। तो अब दोस्तों यहाँ पर आपको कैंडलस्टिक को देखकर आपको यहाँ पर ट्रेड करना है। तो दोस्तों जैसे ही यहाँ पर इस रेड कैंडल ने आपकी लाइन को ऊपर से नीचे की तरफ काटा तो अब आप कंफर्मेशन लोगे। आप कंफर्मेशन कैसे लोगे? आप कंफर्मेशन लोगे कि जिस कैंडल ने आपकी इस लाइन को काटा है उसकी अगली कैंडल जब क्लोज होती है तो पहली कैंडल के लो के नीचे क्लोज होनी चाहिए या इसके लो के नीचे क्लोज होनी चाहिए। पर सेकंड कैंडल में यहाँ पर हमें कंफर्मेशन नहीं मिलता, हमें थर्ड कैंडल में कंफर्मेशन मिलती है, यानी कि यहाँ पर हमें कंफर्मेशन मिल जाती है। यहाँ पर कंफर्मेशन मिल जाने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर ट्रेड ले सकते हैं, यानी कि शॉर्ट कर सकते हैं, और आप चाहो तो आप स्टॉक के पुट भी बाई कर सकते हैं या फिर कॉल को सेल कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप आपका टारगेट देख लीजिए कि उसके बाद आपको नीचे ही स्टॉक जाता हुआ दिखा। अगर आपने यहाँ पर दोस्तों बाई कर लिया होता तो यहाँ पर करीब आपने 620 के अराउंड आपने बाई किया होता, और यहाँ पर आप टारगेट देख सकते हैं कि इसने 595 का यहाँ पर उसने लो बनाया, मतलब कि यहाँ पर आप समझ लीजिए आप 600 पे भी अगर निकल जाते हैं तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको बीस रुपए का प्रॉफिट होता है, वो भी सिर्फ इंट्राडे में। अब दोस्तों इसी तरीके से अगर हम अदर स्टॉक्स चेक करें, जैसे कि आपको अगर किसी और स्टॉक में इंट्राडे करना है, आप अगर किसी और स्टॉक को चूज करना चाहते हैं और उसमें अगर आप देखना चाहते हो तो दोस्तों यहाँ पर हम सिलेक्ट कर लेते हैं आईसीआईसीआई बैंक को। दोस्तों यहाँ पर आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट खुला हुआ है और यहाँ पर सेम पंद्रह मिनट का चार्ट है और वही फोर्टीन डे का ईएमए लगा हुआ है। तो अगर यहाँ पर हम स्ट्रेटेजी को अप्लाई करके चेक करें इंट्राडे के लिए तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए यहीं पर दोस्तों आप देखिए यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल ने इस लाइन को नीचे से ऊपर की तरफ काटा, मतलब कि बाई सिग्नल पर। अब आपको एंट्री यहाँ पर नहीं लेनी, आपको कंफर्मेशन के लिए वेट करना है। ध्यान रखिए दोस्तों, कोई भी स्ट्रेटेजी हो दुनिया की, आपको कंफर्मेशन तो ज़रूर लेनी है। यहाँ पर तो हम कैंडल को देख कर कंफर्मेशन ले रहे हैं, आप वॉल्यूम का भी यूज़ कर सकते हैं या साथ में अगर आप कोई अदर इंडिकेटर यूज़ कर रहे हैं तो उसे भी आप देख सकते हैं। पर यहाँ पर अभी हम कैंडलस्टिक के सहारे समझते हैं। तो आपको कंफर्मेशन लेने के लिए दोस्तों ये जिस कैंडल ने जिस कैंडल ने आपकी लाइन को काटा है उस कैंडल के बाद जो अगली कैंडल बनती है उसका क्लोज आपकी इस कैंडल के हाई के ऊपर क्लोज होना चाहिए, जो कि यहाँ पर हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आप एंट्री ले सकते हैं। अब मान लीजिए कि अगर आपने यहाँ पर एंट्री ले ली है दोस्तों, तो यहाँ पर आप एंट्री लेंगे मान लीजिए कि 750 पर, यानी कि साढ़े सात सौ पर आपने एंट्री ले ली। फिर आप अपना टारगेट यहाँ पर देख लीजिए कि स्टॉक कहाँ तक गया था। दोस्तों तो, तो स्टॉक यहाँ पर गया था इंट्राडे में सात सौ छप्पन तक, यानी कि छः रुपये का प्रॉफिट आपको यहाँ पर इंट्राडे में भी मिल सकता था। अब दोस्तों बात आती है स्टॉप लॉस की। तो दोस्तों जिस कैंडल ने आपकी लाइन को, moving average की लाइन को काटा है, उसका लो यानी कि दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर आपको अपना स्टॉप लॉस सेट कर देना है। और उसके बाद अगर बात टारगेट की रहती है तो दोस्तों जब तक अप ट्रेंड में है आप वहाँ पर बने रह सकते हैं, या फिर आप अपना टारगेट डिसाइड कर सकते हैं कि आपको यहाँ से कितना प्रॉफिट चाहिए, या फिर अगेन ये आपकी कैंडल उस लाइन को ऊपर से नीचे की तरफ काटने को आती है, मतलब कि नीचे की तरफ काटने की कोशिश करती है, मतलब कि वहाँ से उसके बाद डाउनफॉल शुरू हो जाता है। तो तब जैसे ही वो ऊपर से नीचे की तरफ लाइन को काटती है प्राइस, तो वहाँ पर आप एग्जिट कर सकते हैं। उसी तरीके से दोस्तों अगर यहाँ पर आप आगे देखें तो यहाँ पर भी दोस्तों देखिए सेम हुआ है। यहाँ पर भी आप देखिए कि यहाँ पर इस कैंडल ने आपकी लाइन को, moving average की लाइन को नीचे से ऊपर की तरफ काटा। फिर आप कंफर्मेशन के लिए आप दूसरी कैंडल का यूज़ कीजिए, इसके हाई पर यहाँ पर क्लोज पर आप यहाँ पर एंट्री ले सकते हैं। और यहाँ पर एंट्री लेने के बाद दोस्तों आप देखिए कि वहाँ पर प्राइस कितना ऊपर जाता है। अब दोस्तों इसे आप किसी भी स्टॉक में, किसी भी इंडेक्स में, कोई भी स्टॉक हो आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यही सेम रिजल्ट मिलेगा। अब दोस्तों बात आती है कि आपको यहाँ पर 14 डे का ही moving average यूज़ क्यों करना है, 15 मिनट की चार्ट ही यूज़ क्यों करनी है। तो दोस्तों वो इसीलिए कि क्योंकि मैंने सारे ही moving average और सारे ही टाइम फ्रेम पे इसे लगा के देखा, मुझे सबसे ज़्यादा एक्यूरेट ये लगा। जैसे कि दोस्तों अगर आप कह रहे हैं कि आपको यहाँ पर 14 डे के बदले अगर आप 7 दिन का यूज़ करना चाहते हैं तो आप देख लीजिए कि 7 दिन में क्या होगा।
आप यहाँ पर देखिए, अगर हम सात दिन का चूज़ कर लेते हैं तो आप देखिए कि आपकी लाइन प्राइस के पास ही बिल्कुल ही रहती है, मतलब प्राइस के ऊपर नीचे ही रहती है, मतलब ये कम एक्यूरेट है। अगर प्राइस और लाइन दोनों साथ साथ ही चलेंगे एक दूसरे को ढक कर, तो हम वहाँ पर ट्रेड कैसे लेंगे, बाइंग सेलिंग के सिग्नल कैसे लेंगे। देखिए आप सारे में यहाँ पर आपको कितना कंफ्यूजन होगा, आप यहाँ पर बाई या सेलिंग कर ही नहीं पाओगे इस moving average को देखकर, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर साथ साथ ही रही है प्राइस, यानी कि हमें बहुत ही ज़्यादा फॉल्स ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन मिलते हैं। उसी तरह दोस्तों अगर आप नौ दिन का ईएमए यूज़ करना चाहते हैं तो आप वो भी लगा के देख लेते हैं कि नौ दिन में क्या होगा। तो दोस्तों अगर नौ दिन का moving average लगाओगे तो सेम सिचुएशन है यहीं पर। अब अगर दोस्तों आपको लगता होगा कि आप टाइम फ्रेम चेंज कर लो, आप पाँच मिनट में देखो तो, तो दोस्तों अगर पाँच मिनट में आप देखिए यहाँ पर पाँच मिनट का हम यूज़ कर लेते हैं तो पाँच मिनट में भी आपके साथ वही होगा। पाँच मिनट में भी दोस्तों देखिए आपकी प्राइस यहाँ पर ढक जाती है moving average के साथ। अगर पाँच मिनट में दोस्तों आप सात दिन का भी यूज़ करते हो कि सात दिन का वहाँ पर काम करेगा, तो सात दिन में भी आपको सेम सिचुएशन मिलेगी, वहाँ पर भी आपका प्राइस ढक जाएगा और वहाँ पर आप ट्रेड नहीं ले सकते। इसीलिए दोस्तों मुझे पंद्रह मिनट का चार्ट और फोर्टीन डे का ईएमए सबसे बेस्ट लगा और मैं भी इसी पे काम करता हूँ इंट्राडे में। तो इसीलिए जब भी मैं इंट्राडे करता हूँ तो दोस्तों मैं 14 डे का लगाता हूँ moving average और 15 मिनट का चार्ट। तो मुझे सबसे ज़्यादा यहाँ पर ये सही लगा, इसीलिए मैं आपको भी यही सजेस्ट कर रहा हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आपको 100% सारे ट्रेड में प्रॉफिट हो जाएगा, काफ़ी बार आपका लॉस भी, आपका स्टॉप लॉस भी हिट होता है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर प्राइस नीचे आ गया था पर अगेन प्राइस ऊपर चला गया। उसी तरीके से दोस्तों काफ़ी बार देखिए यहाँ पर तो प्राइस नीचे आ गया, उसके बाद तो नीचे जा रहा है, पर काफ़ी बार दोस्तों यहाँ पर देखिए प्राइस नीचे आ गया था पर वो ज़्यादा नीचे टिका नहीं, उसके बाद वो ऊपर चला गया। तो दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़े बहुत तो फॉल्स सिग्नल मिलेंगे, क्योंकि हर एक कोई भी दुनिया की स्ट्रेटेजी आपको 100% रिजल्ट नहीं देगी। अगर स्ट्रेटेजी से आपको 100% रिजल्ट मिलता तो मतलब stock market में तो किसी को लॉस ही नहीं होता। दोस्तों वो आपको 70-80% का अगर रिजल्ट दे देती है तो वो काफ़ी अच्छी बात है। तो दोस्तों इस स्ट्रेटेजी को आप इंट्राडे में यूज़ कर सकते हो। स्टॉक आपके सामने है, चार्ट आपके सामने है, moving average और टाइम फ्रेम आपके सामने है, आपको स्टॉप लॉस टारगेट और आपकी एंट्री आपको पता है। दोस्तों आप इसको चाहो तो आप इंट्राडे में यूज़ कर सकते हो और इंट्राडे में इसका आपका अच्छा ही रिजल्ट मिलना है। पर दोस्तों आपको डायरेक्ट ये स्ट्रेटेजी हो या किसी से भी सीखी स्ट्रेटेजी हो, आपको डायरेक्ट कभी भी अप्लाई नहीं करना है। आपको उसको कम से कम पाँच दिनों तक, कम से कम पाँच दिनों तक उसे बैक टेस्ट करना है और कम से कम पाँच स्टॉक में उसको बैक टेस्ट करना है और तभी आपको वहाँ पर अप्लाई करना है। जब भी आप अप्लाई करो तो बहुत ही छोटे अमाउंट के साथ अप्लाई करो और हो सके तो पहले इक्विटी में अप्लाई करो, वहाँ पर आप फ्यूचर या ऑप्शंस में अप्लाई मत करो, क्योंकि ऑप्शंस में अप्लाई करोगे तो टाइम डीके लगेगा और वहाँ पर थीटा की वजह से आपका प्रीमियम कम हो जाएगा और वहाँ पर आपको लॉस होने के चांसेस हो सकते हैं। तो उससे अच्छा है आप इक्विटी में इसे यूज़ करो और इस intraday trading से आप वहाँ पर थोड़ा-थोड़ा ट्रेड करके अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाइए और वहाँ पर आप प्रॉफिट कीजिए। दोस्तों मुझे लगता है कि ये स्ट्रेटेजी इंट्राडे के लिए बेस्ट है। अगर इसके साथ आप वॉल्यूम और एमएसीडी और, और इंडिकेटर देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं। अदरवाइज आप इस स्ट्रेटेजी का यूज़ कैंडल और इस moving average का यूज़ करके intraday trading आसानी से कर सकते हैं। आप रेंडमली किसी भी स्टॉक को ओपन कर लीजिए, किसी भी इंडेक्स को ओपन कर लीजिए, वहां पर 15 मिनट का चार्ट लगाइए और वहां पर 14 डे का ईएमए सेट कर लीजिए और फिर आप देखिए कि ये स्ट्रेटेजी वहां पर कैसे काम करती है। आप खुद से अगर स्टॉक में ये स्ट्रेटेजी लगा के देखेंगे, ये moving average लगा के देखेंगे तो आपको और ज़्यादा अच्छी तरीके से ये चीज़ें समझ में आएंगी। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ये स्ट्रेटेजी पसंद आई होगी और इसके सहारे आप ट्रेड ले सकोगे। अब दोस्तों आगे आने वाले वीडियो हम हम moving average को ही लगा के समझेंगे कि वहां पर आप स्विंग ट्रेडिंग कैसे कर सकते हैं और दो और दो से ज़्यादा moving average को यूज़ करके उसके क्रॉसओवर जब होता है उसके सहारे हम वहां पर ट्रेड कैसे ले सकते हैं, वहां पर स्विंग ट्रेडिंग कैसे कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा।